हेलो गाइज विल्कम बेक टो मैं चैनल डिवाइन रोवर दोस्तों आज मैं अपने वीडियो के कमेंट बॉक्स में गया तो देखा एक हमारे वीवर कमेंट गेते जिनका नाम है संदोष कुमार धिवार तो उन्हों ने कहा कि भाई मैं आपका वीडियो देखके स्वाप खोल आप यह है कि मैं अपने दुकान का किराया भी नहीं भर पा रहा हूं तो कुछ ऐसा बताईया कि मेरे दुकान पर जादा से जादा ग्रहा का है तो मुझे लगा हां सही है तमाम लोग इस तरह के हैं जो मेरी वीडियो देखके दुकान खोल लिया है और जिसमें से मतलब यह पहले सक्स हैं जिन्होंने यह कमेंड करके कहा कि मतलब मेरी दुकान नहीं चल लए है आपकी वीडियो देखने की वजह से मैं दुकान पर लिया और मेरी दुकान नहीं चल ली है अब कोई टिप्स बताईये तो भाई ठीक है मैं कुछ टिप्स बताऊंगा लेकिन उसके ला लेकिन सब्सक्राइबर जी की दुकान क्यों नहीं चल ली है इसका पूरा रीजन मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि कि मुझसे वह सिर्फ उनने इतना ही बताया उसके लामा बहुत तरी चीजे होती हैं दुकान ना चलने के पीछे और उसके लामा संतुर जी मैं आप से एक चीज और कहना चाहूंगा कि देखिए आपने इलेक्ट्रिक स्वाप की जो है मतलब इलेक्ट्रिक स्वाप खोली है कोई डारू का ठेका नहीं है टिकर इस बात से जो है मतलब बुरा मतमानिये गया आसे मेरा यह है कि इलेक्ट्रिक स्वाप पे जैसा कि पहले भी वहां पे इलेक्ट्रिक स्वाप रही होंगी जहां पे वहां पर भी जुड़े हुए हैं वहां से वह अचानक छोड़के आपके पास नहीं आ सकते जैसा कि दारू का ठेके में यह सिस्टम में दारू का ठेका किसी कोने में खुल जा तो पीने वाले जो है खोचते हुए वहां पहुच जाते हैं मतलब वहां पर पीना वालों की डेवणों की भीड लग जाती है लेकिन जब आप वहीं कोई किसी अलग तरह की सवाप Cash हो घुलते हैं या इलेक्ट्रिक आष आए कपड़े की सवाफ हो या किराणे के सावल को तो वहां पर हमें क्राहग को लाना पड़ता है और वो लाने का जो है हमारे अंदर जो है तरीका होना क्वालिटी होनी चीए कि हम कैसे ग्राहक को ला सकते हैं वो मुझे खुद सोचना पड़ेगा मैं यहां से कुछ भी बता दूँ जरूरी नहीं कि जो मैं बताऊंगा वो आप करेंगे तो ग्राहक आई जाएंगे कि आपको अपने वहां के मार्केट अपने वहां के समाज को देखते हुए जो है कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि लोग जो है आपके दुकान पर ज्यादा ज्यादा आने लगें क्योंकि अगला व्यक्ति कहीं ने कहीं जो है सेट किसी ने किसी दुकान पर सेट मतलब जैसा कि ज्यादा ज्यादा लोगों का जहां से मतलब लेन दिन रहता है वहीं पर जाते हैं कि वहां पर क्यों जाते हैं कि उनसे उनका लगाव भरोसा हो चुका है तमाम चीजें वह वहां से तभी तूटके आपके पास आएंगे जब उनका भरोसा तूटेगा या फिर जो है उनसे अलग कुछ आप करेंगे अब अलग में आप क्या कर सकते हैं वह आपको देखना होग हमारे हिसाब से तो बहुत सारी चीजे होती है भाई उनको जब वह आते हैं तो बात तो खेर दुकंदार का जो है यह प्रोफेशन होना चाहिए कि बात जो भी है सर चचा जो भी मतलब जो जिस तरह से उनको जो है संबोधित मतलब अच्छे लेंग्वेज में उमर के दुकान होना चाहिए कि हाँ समान हमें मिल उसके लाव और भी चीजे होती है कि समान उन्हें जो है क्वालिटी का होना चीए कि अगर एक बार लेकी जा रहा है तो वह चार लोग उसके है फला जरस में लेकर आया था और बहुत ही अच्छा समान था और अभी तक मेरा चल ल हुए आपको दुकान खोले हुए मैं जब दुकान खोला था तो मुझे कम से कम दुकान जमाने में मुझे लग गये थे दो साल के करीब में लेकिन मैं घबड़ाएं नहीं कि मैं संतोष किया और धीरे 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 आज देख सकते हैं मेरी दुकान अभी तो यह वीडियो बना रहा हूं तो यह चीजे मतलब आपको समय देना पड़ेगा अब आप सोच रहा है कि आज ही मैं दुकान खुलूं आज ही से मेरे पास जो है अच्छी खासे जो है क्राहा का जाएं रोज मैं पचास जार पांस जार दस जार बीस जार या एक लाग की सेलिंग कर लूं तो यह चीजे भाई एलेक्ट्रिक स्वाप में नहीं हो पाएगी हम लोगों की इतनी पुरानी स्वाप में फिर भी मतलब कभी-कभी हाला तक्दम डामन डोल रहते हैं और उपर थे जो है यह कोवीड वगएरा की वज़े से एक बार जो है लागडाउन हुआ फिर जो है क्रोना करफी वगएरा लगा अभी फिर माहोल थोड़ा थुद्रा दुकाने खुली हैं लोगों के जो है जो आप ठुटे हुए थे काम बंद था लोग मतलब कहीं बाहर रहके कमाया करते तो वह घर पे हैं तो इन सब चीजों की वज़ा से हर आदमी अब मतलब बहुत ही जब जरूरत पड़ी मतलब की अब लगता हूं कि अब जो है काम नहीं चलने माला जिससे अब इस रूम का बल्ब फ्यूज हो जाए तो अ आरो फ्यूज हो जाएगा तभी मैं बल्ब लेने जाओंगा तो यह चीजे होती है तो आप अभी से जो है अपने आपको मतलब मायूस मत करिए कि आपने गलत निर लिया है तो आप खोल के देखिए अगर अगर फोलने के सोची है तो आपकी रूची रही होगी तो अगर आ आप उनको जानेंगे और हमारे स्वाफ पर आना सुरूं करेंगे तो आज दो आएंगे फिर वो दो दो और लेकाएंगे चार हो से जुड़ते जाएगा तो वह एक बैग नहीं जुड़ेगा कोई कंपनी भी खुलती है बहुत सारी आप नेट वर्किंग कंपनी और एक बार में जाते होंगे एक स्टार्ट करता वह एक को जुड़ता है फिर उसे कहता कि तुम एक और लेके आओ कि अब मैं टो सबीसरे का सिस्टम और लेकिन दुकान में बीडिन का शिस्टम होता है जो इलेक्रिट्रिजीयन होते हैं उनसे इसे होता है तो आप इलेक्टिसियन वगएरा अगर आते हैं तो उनको अच्छा रिस्पॉंस दीजिए और उनसे इस मैटर भी बात करें कि कितना आप उनको क्या देंगे कितना Когда उनको है तो यह चीजे आप करके और ग्रहाक लेकर सौप पिर यह एक बार अपना कमिशन लेके किनारे हो गया लेकिन उसके बाद से वो ग्राहक आपके पास अगर जुड़ गया आपने उसे अपने बातों से जो है अपने तरफ आकर्शित कर लिया तो ग्राहक बार बार आएगा खुद भी आएगा और लोगों को ले के आएगा तो दुकान इस तरह से चलानी पड़ती है और पता नहीं कितने सा अब स्टार्टिंग किये मैं तो बहुत ही छोटी एमाउंट से स्टार्ट किया था और जल्दी उस पर मैं वीडियो बनाने वाला हूं तो यह चीजें जो है आप ध्यान में रखिए और अपने आपको बिल्कुल जो है मतलब कहीं से अपने अंदर निगेटिव जो सोच मतलब आई है कि आपने गलती की और आपकी दुकान चल नहीं लेगे कोई भी दुकान तुरंद नहीं चलती है उसके लिए समय देना पड़ता अपने दुकान को जो एक प्रांड बनाना पड़ता है कि लोग आपके दुकान की चर्चा मार्चेट में करें लोग कहें फला दुकान जैसे में फुरे छेतर में पूरे मार्केट में जानते हैं कि ग्रीन लाइट कि उस मार्केट में दुकान वहां चले जाओ बहुत सारे और समान आप एंट क्योंकि जब ऐसा समान आपके पास रहेगा तो लोग खुद कहेंगे यार फला दुकान वालेगे पास चले जाओ उसके पास जरूर मिलेगा कुआ कुवाइब गांट पर बहुत सारे customer इसी तरह के आते हैं जो समान अगर में दूकान पर खत्म होगयां है और इता हूं कहता हूं कि नहीं है आगे किसी और दूकान पर देख लिए तो यहीं कहते हैं कि अगर आपके वहाँ नहीं मिला तो अब कहीं नहीं मिलेगा तो मैं उन्हें टाइम दे देता हूं कि ठीक है आप इतने दिन लूग जाओ मैं वह समान अवलेबल करा दूँगा जैसा भी मतलब मुझे मार्केट जाना रहता उसी साफ से मैं टाइम दे देता हूं या अगर ज्यादा एमर्जंसी है अगर चांस है वहां से मार्केट समंगाने को होलसेल मार्केट से जैसे अपने वहां पे तमाम लोग रिलेशन के तो उनों लोगों से कह देता हूं तो आप प्रेशान मत भुता है में बार बार एक ही बात कह रहा हूं इसी वज़ासे और अपनी दुकान पर किस तरह से आप ग्रहक ला सकते हैं आप खुद अपना माइंड लगाई सिर्फ मेरे उपर डिपेंडर यह कुछ ऐसा बता दें यहार जो है कोई दोहा तावीज वाला सिस्टम नहीं होता कि उतलब कुछ हम बना के दे देंगे और आपके वहां गरहा काना सुझो जाएंगे ऐसा अगर होता तो हर आदमी कर लेता वैसे करते हैं फिके वह तो धार्मिक शीजए हैं हर तरह के लोग अपना-पना करते हैं तो इन बातों पर ज्यादा ध्यान मत दिजिये सबसे मेंची अपनी जो एक क्रेडिट वनाई है कि आपके क्रेडिट पर ग्रहा काना अगर चालो हो गये तो वह कांटिनू आएंगे और लाइफ टाइम आएंगे जब तक आप अपना संब्ध खुद से खराब नहीं करेंगे संब्ध कैसे खराब होता है जैसे कि उन्हें गलत समान दे दिये या कोई समान ज्यादा रेट में दे दिये मतलब वो मार्केट में तरस्ता मिला और आपने बहुत ज्यादा रेट ले होगी वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजेगा और किस तरह की आपकी प्रॉब्लम है या किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं वह हमें कमेंट करके जरूर पताईए और वीडियो कैसी लगी यह भी बताईए और एक सी और आपसे कहाना चाहू करते हैं तो मैसेज में मुझे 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 पूछले में उन्हें बता दूगा किस टाइम मों मुझे काल गरेंगे वीडियो बना रहा हूं कि आज भी मुझे जाना है मार्केट और जब से लागडाउन ये 15 दिन हो गया खुले हुए मैं मार्केट नहीं जा पारा थे क्योंकि काम चला था और काम में मैं ज्यादा ब्यास था काम अभी चला लेकिन उसी साइट पर का जो बहुत सारा समान मतलब खतम हो गया जैसे आर सी सी बारा माडल रोमाक प्लेट कुछ दस एंपियर स्वीच यह सब खतम हो गया तो इस कारण से मुझे आज जाना और मतलब मार्केट जाने पहले प्लानिक था लेकिन अब यह जरूरी है तभी वहां की साइट फाइनल होगी तो अब आज मैं जाओंगा मार्केट और मार्केट वाली अपडेट तो ब्लाग वाल तो आप मेरे तो दूनों चैनल को अगर सब्सक्राइब किया नहीं कि तो कर लीजिये और उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि बहुत सारी अच्छी चीज जोस चैनल पे मैं दिन भर की अपडेट डालता रहता हूं पर डेगिए तो आपको वहां से उसकी अ झाल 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 झाल